सवागे थे मित्रों कहाने का आगे बढ़ाते हुए दिखाया जा रहा है एन लेन को अपने साथ लेकर आया है और एक लड़का जिसका नाम है मींक एन के बेक में पटिया खटे होए के रहा था कि एन डॉक्टर ने कहा है तुम्हारे बेक में फेक्चर हो गया है और तुम्हारे लेक में भी चोट लगा है पर फिकर की कोई बात नहीं तुम जल्दी ही ठीक हो जाओगे बस तुम टाइम से दबाई लेते रहेना और कुछ दिनों तक तुम्हें इस वेलच यार के सहारे ही रहेना होगा एन कहता है खीके और अपका शुक्रिया भाई मीं तब में बेहोश लेन के और देखकर एन से कहता है कि एन ये छोटा सा लड़का कितना शक्तिशाली है पता है हर छोटा चीज बहुत शक्तिशाली होता है ये लड़का अपना हाथ अगर दिवार में थोड़ा सा मार दे तो द यहाँ पर एन याद करने लगता है जब एन ने लैन को वाटर एक्सपरिमेंट से बचाया तब एन समझ गया था कि लैन जूंबी बनने वाला है वो तब अपना शौक डिवाइस से लैन को शौक दे कर भेऊश करने ही वाला था तब लैन इतनी खड़ा फालत में भी जूंबी बंदे बंदे उसने एन का नाम लिया और लैन के मूँ से इतनी दर्ट बड़े आवास में अपना नाम सुनकर एन के हाथ से उसका शौक डिवाइस गिर जाता है और उसके बात क्या हुआ यह तो हम सब को ही पता है खेर एन तब यह याद करने के बाद एन के कमरे में वो गा पत्वास नहीं होता कि हम सबने मिलकर इस लड़के को उठाने में अपना ताकत लगाया यह लड़का कितना भारी है एन केता है परिशानी के लिए माफ कर देना वो लोग कहते हैं कि कोई बात नहीं हम तो बस ओडर फॉलो कर रहे थे खेर उसके बात वो लोग चले जाते है और मिंग एन से कहने लगता है कि एन तुम जादा परिशान मत हो अगर तुम्हारा तबियत ठीक ना लगे या फिर तुम्हें लगे कि तुम्हें भुकार आ रहा है तो तुम मुझे कॉल कर देना मैं कल आकर तुम्हें चित करूंगा यहां हम एन को देखते हैं जो लैन को देखने में ही खो जाता है मिंग एन से कहता है कि एन क्या तुमें मेरा बात सुनाई नहीं दे रहा एन तुम कहा खोगे एन तुम मुझे माफ कर दो पर क्या मैं तुम से एक बात कहू एन अगर तुम नहीं चाते हो तो तुम लैन को दुबारा टेस्ट के लिए लेप मत लेकर आना एन पुछता है ऐसा क्यूँ? मिंग बताता है क्यूँ कि जब जब लैन के उपर एक्सपरिमेंट होगा लैन को तकलीफ होगा और मैंने देखा है कि लैन को तकलीफ में देखकर तुमें दर्थ होता है यहाँ एन कहता है तो फिर एक्सपरिमेंट का क्या होगा? हमें लैन के रास के भारे में कैसे पता चलेगा? और इन सब के लिए जो मुझे इस्तिमाल किया जा रहा है उसका क्या होगा क्या ये सही नहीं है मिंग केता है मेरे छोड़े बाई एन तुम बहुत ही समशदार बच्चे हो और मुझे पता है कि तुमारे जिवन का सिरिफ एक ही लक्षे है वो है सिरिफ और सिरिफ एक्सप्रिमेंट एन गुसा करते हुए कि भाई मिंग आपको मेरे बारे में ऐसा नहीं कहना चाहिए मीं कहता है एन तुम गुसा मत करो अच्छा ठीक है तुम मुझे माफ कर दो मैंने तो ये सब बस ऐसे ही के दिया यहाँ से सिंशिप्ट होकर वोही तिन गुंडे भाई साब को दिखाया जा रहा है जहाँ फास्ट गुंडे भाई साब के कान में एक लड़की मलंपटी करते हुए कह रही थी कि तुमने कहां से अपने कान में चोट लगा कर आगे तुम सिर्फ मुझे परिशान करते रहते हो और बाकी दो गुंड़ा भाई साहब लेन के बारे में बात करते हुए कह रहे थे कि लेन को हो क्या गया है क्या लेन पगला गया है वो अचनक इतना आक्रमन की हो गया तब हम कुंटे भाई साहब लोगों के बॉस को देखते हैं जो उन लोगों के पास से उठकर के ही जा रहा था फास्ट कुंटे भाई साहब पुछता है कि बॉस आप कहा जा रहे हो बॉस कहता है कि मैं हमारे बिक बॉस से मिलने के लिए जा रहा हूँ फर्स्ट कुटा भाई साब कहता है कि बोस आप रुख जाये मैं ड्राइट करके आपको उधर लेकर चलता हूँ बोस कहता है कोई दरूरत नहीं है मैं चला जाओंगा और इस बार जित सिर्फ और सिर्फ मेरा होगा यहां से आते है एन और लेन के और जहां मिंग एन को लेन के पास उसके कमरे में छोड़ कर वो चला जाता है और एन अपना विल्चियार को चलाते हुए विस्टर के पास आता है और बेहुश लैन के सर में प्याट से हाथ रख कर सोचने लगता है कि कैसे एन ने पहली बार लैन को देखा था और उसमें लैन कोई जॉंबी नहीं बल्कि एक इनसान था सो हुआ कुछ ऐसा था कि एन कहीं जा रहा था उसमें एक बिल्डिंग के छट से बहुत सारे पेपर प्लेन एन के सर में उरकर गिनने लगते है एन तब उन में से एक पेपर प्लेन उटा कर खोलता है जहाँ किसी ने किसी के लिए एक नोट लिखा हुआ है एन उस नोट को परकर छट के उपर ये चेक करने के लिए जाता है कि इतने सारे पेपर प्लेन में नोट लिख कर उरा कौन रहा है तब पहली बार एन लेन को देखता है जो पेपर में नोट लिख कर बहुत सारे पेपर प्लेन एक के बाद एक उरा रहा था तब हम N के हाथों में उस paper plane में लिखी हुई note देखते हैं जहां land ने लिखा था कि तुम जहां भी रहो खुश रहो और मैं तुमसे हमेशा प्यार करता रहूंगा तब land के नजर भी N के ओर पड़ता है जो उसे ही देखे जा रहा था खेर अगर हम इस paper plane में लिखी हुई note की बात करें तो इतना तो समझ में आ रहा है कि ये note जोई के लिए था अभी N के सोच से बाहर आते है जहार N के touch से land जाब चाता है और अपने सामने N को देखर land गुसे में आख बबुला होकर N का गिरेबान पकड़के N से कहता है कि N अभी तुमें मुझसे क्या चाहिए N साले कमीने तुम तो एक नमबर के सुआर्थी निकले तुमने मुझसे जूट क्यू कहा N कुछ तो जबाब दो N तब कुछ नहीं कहता बलके खामोशी से सोचने लगता है कि मुझे तो कुछ सूची नहीं रहा इस हालत में मैं तुमें क्या जबाब दू लेन अगर मैं तुमसे कुछ कहूंगा उसका कुछ फायदा तो होगा नहीं लेन क्या ये अच्छा होगा कि मैं तुमसे माफी मांग लू लेन तब N का खामोशी देखकर उसे गुसराने लगता है और लेन N को पकड़के एक के बात एक मुका मारते हुए N से कहता है N कुछ तो शरम करे लेन को डरने ही लगता N को मारने से लेन चाहे तो N को अभी के अभी जान से मार सकता है N तब जैसे ही लेन से माफी मांगने बाला होता है लेन गुस्ल में कहता है तुम तो चूपी रहो फिर एन को खासी आ जाता है वो जोर जोर से खासने लगता है ये देखता लैन दर जाता है और एन से बुछने लगता है कि एन मैंने तो अपना ताकत तुमारे उपर इस्तमाल नहीं किया एन तुम्हें ऐसा क्यों कर रहे हो तब हम एन को देखते हैं जिसके नाग से खून आने लगता है और ये जाहिर सी बात है ये लैन के मुक्के का कमाल है खेर आते हैं स्टोरी में लैन तब कुछ शान होता है और एन को गोर्ड से देखने लगता है एन जो विलचियार में है ये देखका लैन पर इशान होकर विस पप्टी करने के लिए वो जला जाता है कुछ दिर बात एन धीरे धीरे चल कर अपने कमडे में आता है और लैन को उदास हो कर अपने बिस्टर में पड़ा हुआ देखता है एन लैन से कहता है कि लैन खबारदर तुमने अभी रो धोकर अपना आजू और अपना नाग मेरे बिस्तर में जाने की कोशिश की तो लेन एन के और देखकर गुस्ता करते हुए कहता है कि तुम अपना बक्वास बंद करो और बताओ कि मेरा कपड़ा और मेरा फोन किदार है एन तब कुर्सी में बैटकर लेन से कहता है कि वो तो मैंने दर्वाजे के सामने रखा है लेन तब उठकर जाने लगता है एन लेन से कहता है कि लेन तुम मत जाओ तुम कुछ दिन मेरे घर रुख जाओ यही तुमारे लिए अच्छा होगा क्योंकि बाहर लैंट अभ ऐन की बात आधि सुनकर ऐन को चोग कर कहता है कि किया ऐन तुम्हें जो मुझसे चाहिए था वो तो तुम्हें मिल गया तुम्हें मेरे उपर एक्स्प्रीमेंन करना था वो तो तुमने कर लिया और मैंने भी अपना गुस्सा तुमारे उपर तुम्हें पित पित कर निकाल लिया तो हमारा हिसाब बड़ाबर ठीक है तो अभी हमें किसी भी बारे में बात नहीं करना चाहिए क्योंकि हम दोनों जब भी अपना मुँ खोलते हैं तो हम दोनों सिरिफ जगड़ा और लड़ाई के इलावा और कुछ नहीं करते और इससे मुझे और गुस्सा आता है तो चलो इस बात को हम यहीं निप्टाते हैं आज के बात से हम दोनों एक दुसरे से नहीं मिलेंगे ये कहने के बात लैन जाने लगता है लैन तब रुक कर एन की और देख कर कहता है कि एन तुम कौन होते हो मानने वाले या फिर नहीं मानने वाले एन यहां कहता है कि लैन में सही कहा एन कौन होता है पर अगर लैन एन को छोड़ कर गया तो हो सकता है कि लैन जादा दिन तक ना बच पाए लेन कहता है क्या सच में तो फिर लेन मर जाएगा इससे एन को क्या लेना देना लेन तब फिट से जाने लगता है और हम एन को देखते है जो लेन की बातों से बहुत परिशान हो जाता है एन लेन को रोकने के लिए कहता है कि लेन ऐसी बाते कैसे कर सकता है क्या लैन को सच में याद नहीं कि कुछ दिर पहले लैन जब जोंबी बन गया तब लैन ने कैसा तबाई मचाया लैन ने लोगों को नुकसान पोचाने की कोशिश की लैन ने अल्मोस्ट एक आदमी के उपए हमला करके उसको खायल कर दिया था एन कहता है कि अभी अकर लैन एन के पास से गया तो एन को पता नहीं आगे लैन जब भी जोंबी बनेगा तब लैन क्या क्या तबाई मचा सकता है लैन एन के बातों से तब भी नहीं रुखता तो एन दोरकर लैन के पास जाकर उसे पिछे से पकड़ के कहता है लेन रुख जाओ, लेन तब एन से कहता है कि तुम्हारा प्रोब्लेम क्या है तुम मुझे जाने दो एन कहता है कि लेन मुझे समझ नहीं आ रहा कि तुम्हारा प्रोब्लेम क्या है मैं तुमसे इतना अच्छे से बात कर रहा हूँ मैं तुमें situation समझाने की कोशिश कर रहा हूँ पर तुम हो की मेरा बात सुन ही नहीं रहे हो और जैसे कि एन का तब्याद ठीक नहीं है तो लैन के पिछे दोने के कारण एन को पेन होने लगता है फिर एन अपने पास से लैन का टेस्ट रिपोर्ट लैन को दिखाते हुए कहता है कि देखो लैन अगर इस experiment से किसी का फायदा होगा वो सरिफ तुमारा तुमारे सारे चोट घाव वो कुछी समय में हील हो जाएंगे तुम थोरी ना कोई इंसान हो जिसे दर्थ होगा इस experiment के उपर काम करता हूँ कभी कभी तुम मुझे रात रात पर जाकर काम करना पड़ता है यहाँ पाल लैन एन के बातों का कोई जबाब नहीं देता यह देखकर एन लैन से कहता है कि लैन चोई का क्या उसके बारे में तो सोचो क्या तुम चोई को भूल गे लैन एन के मुझे चोई का नाम सुनकर उसे गुस्सा आ जाता है लैन एन के उपर चिलाते हुए कहता है कि एन जब से चोई आया है मैं देख रहा हूँ बात कोई भी हो तुम चोई को बीच में ले ही आते हो एन तुमें मुझसे चाहिए किया अगर मैं तुम्हारा एक्स्प्रिमेंटल सबजेक्ट बन जाओ तो क्या तुमें चेन मिल जाएगा उसके बाद लैन अपने हाथों में अपना experimental test result देखते हुए कुछ सोचने के बाद ही मैं आउस में कहता है कि चोई क्या ये सही है क्या मैं सिरिप एक चलता फिर तर test subject हूँ उसके बाद लैन अपना test result जमीन में पढ़कते हुए एन का हाथ जोर से पकड़के एन को दिबार की और पुछ करते हुए एन से कहता है एन बहुत हो गया अभी तुम्हें मेरे उपर और जासुसी करने की कोई जरूरत नहीं है तुम्हें जानना है ना कि मेरा और चोई का क्य आरिश्ता है आव मैं तुम्हें प्रेक्टिकली करके बताता हूँ फिर लैन कुछ रोमेंटिक वैसे एन के नस्दिक और नस्दिक आने लगता है सो मेरे ब्यारे मित्रो एन और लैन को देखकर खुच ऐसा लगता है वो सीरीस में जो होते है एक बिचारा लाचारे अच्छ पती जिसके भागे में एक चालाग भहम जैसी पत्नी जुट जाती है खेर इट्स पाट अवी जोग पर आप सब लाइक सब्सक्राइब और कमेंट करना तो बिलकुल भी मत बुलिएगा तिल देन स्टेव इत मी अंसी ओ